So hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज आज मैं आपके लिए लेके आया हूं line to line and word to word translation, और ट्रांसलेशन के साथ साथ यहां पर आराम किस तरह का कैरेक्टर है, मुराद किस तरह का कैरेक्टर है, आराम के मन में नौ साल की आयु में, मतलब मात्र नौ साल का बच्चा है, लेकिन ईमानदारी के बारे में या फिर डिग्निटी के साथ अपनी लाइफ जीने के बारे में, अपने कबीले की, अपने खानदान की जो इज्जत है उसके बारे में उसके विचार कैसे हैं, कैसे वो सही और गलत को बिना किसी शंका के जानता है, लेकिन साथ ही साथ घुड़सवारी करने की जो उसकी इच्छा है और घुड़सवारी का जो आनंद वो लेना चाहता है उसके लिए कैसे वो उन थॉट्स को मैनिपुलेट करता है कि नहीं नहीं ये तो चोरी नहीं है, ये तो उसने लिया है, वापस लौटा देगा, मुराद का इरादा कभी उसे बेचने का नहीं था, वो तो बस उसे इस्तेमाल करना चाहता था। तो इस तरह के बहुत सारे विचार आज के इस लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज का lecture, the summer of the beautiful white horse, जो कि Snapshot से लिया गया है। चैप्टर फर्स्ट है हमारा, हम सभी लोग जानते हैं, हम फर्स्ट लेक्चर देख चुके हैं इसका, ये हमारा सेकंड लेक्चर है, है ना। और बेटा फर्स्ट लेक्चर में एक बच्चा था, उसका कमेंट में पढ़ रहा था। आपको पता है आजकल जो भी मेरे प्रीमियर वाले लेक्चर चल रहे होते हैं उसमें कहीं ना कहीं मैं आ जाता हूँ, अगर मेरे पास समय होता है तो लाइव चैट के अंदर तो मैं देख लेता हूँ, दो पाँच मिनट बात हो जाती है, कुछ बच्चों की क्योरी पता चल जाती है, सजेशंस पता चल जाते हैं, है ना, आपसे बात करने का मौका मिल जाता है, अच्छा लगता है। तो गाइस एक बच्चा पूछ रहा था कि सर आप ऐसे क्यों पढ़ा रहे हैं, लाइन टू लाइन क्यों नहीं पढ़ा रहे? तो मैं आपको बता देता हूँ, जो नए बच्चे हैं उनको फर्स्ट लेक्चर जो है वो हमारा एनिमेटेड आता है ताकि आप पूरी स्टोरी लाइन को समझ सकें, अच्छे से इंजॉय कर सकें। सबसे पहले चैप्टर को एंजॉय करना बहुत ज़रूरी है, तभी उसकी स्टोरी याद रहती है। और उसके बाद में हम डिटेल में सेकंड और थर्ड लेक्चर में, और अगर चैप्टर छोटा होता है तो सेकंड लेक्चर में हम डिटेल में उसे पढ़ते हैं, थर्ड लेक्चर के बाद में फिर क्वेश्चन आंसर्स की सीरीज स्टार्ट हो जाती है जो हमारी ऐप पे चलती है, ठीक है। तो चैप्टर फर्स्ट है हमारा the summer of the beautiful white horse, और इसमें पहली लाइन कहां से शुरू होती है, one day back there in the good old days when I was nine and the world was full of every imaginable kind of magnificence and life was still a delightful and mysterious dream. My cousin Murad. तो एक दिन की बात है, पहले के उन दिनों में, back there in the good old days, उन अच्छे पुराने दिनों में से उस समय के, बैक there का मतलब उस टाइम के, एक ऐसे दिन की बात है, when I was nine, जब मैं नौ था। अब मैं नौ था मतलब क्या है, मैं नौ साल का था, यानी वो अपनी एज बता रहा है। मैं कितने साल का था उस समय, नौ साल का था। And the world was full of every imaginable kind of, और ये संसार जो है, यानी कि मेरे आसपास का नौ वर्ष की आयु में जो संसार था वो हर उस कल्पनीय चीज से भरा हुआ था। नौ साल के बच्चे की कल्पनाओं में आप देखोगे ना, आप झांकोगे तो आपको पता चलेगा कि इस दुनिया में वो हर कुछ है जिसके बारे में वो इमेजिन करता है, वो सोचता है, वो कल्पना करता है। अरे यार ऐसा हो तो कैसा होगा, वैसा हो तो कैसा होगा, हर चीज उसके लिए इमेजिनेबल है, हर चीज पर वो कल्पना करता है। और कल्पना भी काइंड ऑफ मैग्निफिसेंस, शानदार, लाजवाब, आकर्षक चीजों की। And life was still a delightful, और जीवन अभी भी बहुत ही आनंद युक्त था जब मैं नौ साल का था। एंड मिस्टीरियस ड्रीम्स, और किससे भरा हुआ था, रहस्यमयी स्वप्नों से, है ना। ड्रीम का मतलब क्या होता है, स्वप्न, और सामान्य हिंदी में बोलूं तो सपना। किसी लड़की का नाम नहीं है सपना, है ना, ड्रीम है, स्वप्न के लिए कहा जा रहा है सपना। My cousin, उसी समय उस दिन मेरा कजन जो था, यानी मेरा चचेरा भाई जो था जिसका नाम था मुराद, तो मुराद जो है वो आ जाता है उसके घर के बाहर, उसके घर की खिड़की के बाहर आता है। और मुराद कौन है, who was considered, जिसे ऐसा माना जाता था, क्रेजी, यानी एक पागल या उन्मादी किस्म का इंसान था, बाय एवरीबॉडी, हर व्यक्ति उसे कंसीडर करता था या हर व्यक्ति उसे मानता था कि क्रेजी है। Who knew him except me, जो भी उसे जानता था, ये न्यू का अर्थ है जानना, ठीक है, जो भी उसे जानता था एक्सेप्ट मी, मेरे अतिरिक्त जितने लोग उसे जानते थे वो सारे उसे पागल या सनकी मानते थे। केम टू my house, और वही मुराद मेरे घर आया। At four in the morning, कब आया, चार बजे। At four in the morning, यानी सुबह चार बजे वो मेरे घर पे आया। And woke me up tapping on the window, और मुझे वोक अप का मतलब क्या हुआ, उठा दिया। टैपिंग द विंडो का मतलब मेरी घर की जो खिड़की है, मेरे कमरे की जो खिड़की है उसे थपथपाते हुए, खटखटाते हुए, ठीक है, ऑफ my room, जो मेरे कमरे में खिड़की लगी हुई थी। यानी कि मैं नौ साल का था और पुराने अच्छे दिनों में एक दिन जब मैं सो रहा था, मेरा भाई मुराद आया और उसने आकर के सुबह सुबह चार बजे मेरे कमरे की खिड़की को थपथपाया या बजाया, मुझे उठाया। आराम, ही सेड। अब यहां हमें जिस बच्चे की हम कहानी पढ़ रहे हैं, नौ साल का बच्चा, उसकी कहानी हमें सुनने को मिल रही है, उसका नाम पता चल रहा है आराम। तो आराम कह करके उसने उसे पुकारा। I jumped out of bed and looked out of the window. मैं जल्दी से बिस्तर से कूदा और मैंने खिड़की के बाहर देखा। लुक्ड आउट ऑफ विंडो यानी खिड़की से बाहर की ओर मैंने देखना शुरू किया। I couldn't believe what I saw.
और मैं विश्वास नहीं कर सकता था जो मैंने देखा। यहां पर व्हाट का मतलब क्या है? जो, ठीक है। तो यहां पर व्हाट जो है वो क्या है? ये हमारा प्रोनाउन नहीं है, ठीक है। यहां पर व्हाट जो है वो कंजक्शन के तौर पे आया है, ठीक है, जो पहले वाक्य को और दूसरे वाक्य को जोड़ रहा है। तो आई कुडंट बिलीव, मैं विश्वास नहीं कर सकता था जो मैंने देखा। इट वॉजेंट मॉर्निंग येट, अभी सुबह भी नहीं हुई थी। अब देखो अपन भी तो कहते हैं चार बजे का टाइम सुबह का टाइम ही होता है ना, अर्ली मॉर्निंग कह सकते हैं, लेकिन यहाँ वो कह रहा है कि अभी सुबह भी नहीं हुई थी, क्योंकि सुबह उठने का क्या मतलब है? सूर्योदय से मतलब है। सुबह नहीं हुई थी मतलब सूर्योदय नहीं हुआ था, या सूरज के उगने से पहले आसमान में जो रोशनी दिखती है वो तक दिखाई नहीं दे रही थी। बट इट वॉज समर, लेकिन ये कौन सा समय था? समर का समय था। एंड विथ डे ब्रेक, और जैसे ही दिन के प्रारंभ होने का समय आता है, not many minutes around the corner of the world it was light, यानी कि not many minutes around the corner of the world, यानी संसार के अन्य हिस्सों में, अन्य कॉर्नर्स के अंदर सुबह हो चुकी थी। It was light enough for me, यानी कि अगर मैं उसके पीछे की तरफ का जो पूरा संसार दिख रहा है, यानी यहां पे तो मुराद जो है वो, अब मैं सरप्राइज नहीं खोलूंगा, लेकिन मुराद जो है मान लो खड़ा है और उसके पीछे पूरा संसार दिख रहा है और संसार के कोने दिख रहे हैं, तो उनमें उतनी रोशनी हो गई थी कि मुझे दिखाई दे रहा था, मतलब बिल्कुल अंधेरे जैसा माहौल नहीं था, थोड़ी बहुत लाइट थी, इतनी लाइट थी फॉर मी, मेरे लिए, to know what I wasn't dreaming, ये जानने के लिए कि मैं सपना नहीं देख रहा हूं, यानी कि सच में मेरा भाई मुराद वहां आया, उसने खिड़की बजाई है और फिर मैं उठ के वहां तक गया हूं और मैं उसे सच में देख रहा हूं। My cousin Murad was sitting on a beautiful white horse, मेरा भाई मुराद जो है वो बैठा था किस पर? एक बहुत ही खूबसूरत सफेद घोड़े पर बैठा था। I stuck my head out of the window, मैंने उत्सुकता से, जानने की इच्छा से मैंने अपना सर जो है वो खिड़की के बाहर निकाला। रब्ड माय आईज, अपनी आंखों को, क्या भैया घोड़ा, वो भी इतना सुंदर सफेद सा, तो मैंने अपनी आंखों को मसला या रगड़ा। Yes he said in Armenian, हाँ उसने अर्मेनियन भाषा में, यानी अर्मेनिया में जो भाषा बोली जाती है उसमें कहा हाँ, इट्स अ हॉर्स, ये घोड़ा है। यू आर नॉट ड्रीमिंग, तुम सपना नहीं देख रहे हो। ड्रीमिंग का मतलब क्या होता है? सपना देखना, तो तुम सपना नहीं देख रहे हो। Make it quick if you want to ride, जल्दी करो। मेक इट क्विक का मतलब क्या होता है? ये पूरा एक फ्रेज है, इसका मतलब है जल्दी करो। आज के बाद किसी को भी अगर आपको ये कहना हो ना जल्दी करो, फटाफट करो, तो उसको हिंदी में मत बोलना, English में बोलना। क्या बोलोगे? मेक इट क्विक। जो भी काम तुम कर रहे हो जल्दी करो, इसे फटाफट से करो, ठीक है। तो make it quick if you want to ride. Ride का मतलब होता है घुड़सवारी करना, ठीक है। तो अगर तुम घुड़सवारी करना चाहते हो तो जल्दी करो, फटाफट आ जाओ, फिर अपन चलते हैं घुड़सवारी करने के लिए। I knew my cousin Murad enjoyed being alive more than anybody else who had ever fallen into the world by mistake, but this was more than even I could believe. मैं जानता था, पहले ही बता दिया भैया मुराद के बारे में, उसका चरित्र चित्रण तो बेचारे का पहले ही हो चुका है कि भैया सनकी है, पागल आदमी है, है ना। हमारे खानदान के जितने लोग उसे जानते हैं वो ये बात जानते हैं कि ये पागल है, ये सनकी है, ये कुछ भी कर सकता है, है ना। तो अब मैं इस बात पे विश्वास नहीं करता था, बाकी सारे लोग इस बात को मानते थे। मैं अपने भाई कजन को जानता था, एंजॉयड बीइंग अलाइव, कि वो जीवित रहना बहुत ही आनंद करता है, यानी कि उसे बहुत अच्छा लगता है जिंदा रहना, किसे अच्छा नहीं लगेगा। मोर देन एनीबडी एल्स, यानी दुनिया में जितने लोग हैं उनमें से मुराद ऐसा व्यक्ति है जिसे जीवित रहना पसंद है। Who had fallen into the world by mistake, जो कि जितने दुनिया में ऐसे लोग हैं जो कि गलती से पैदा हो गए हैं। फॉलन इनटू का मतलब क्या होता है? वैसे तो गिरना होता है ना, लेकिन यहाँ गिरने का अर्थ नहीं है। फॉलन इनटू का मतलब जो गलती से पैदा हो गए या गलती से इस पृथ्वी पे आ गए, उनमें से मुराद भी एक है। But this was more than even I could believe, लेकिन जो मेरी आंखों के सामने था वो मेरे विश्वास से भी परे था, यानी कि मैं उस बात पे विश्वास नहीं कर पा रहा था। इन द फर्स्ट प्लेस, सबसे पहले, my earliest memories had been memories of horses and my first longings had been longings to ride. चलो, सबसे पहली बात, मेरी सबसे पहली यादें जो थी वो यादें थी घोड़े की या घोड़ों की, है ना। एंड माय फर्स्ट लॉगिंग, और मेरी सबसे पहली इच्छा जो थी वो हमेशा से यही इच्छा थी कि मैं घुड़सवारी करूं। तो अब दो चीजें हैं सामने। एक तो आपके सामने एक ऐसा दृश्य है जो बहुत ज्यादा आश्चर्यजनक है, आपके लिए अविश्वसनीय है, एक स्थिति तो ये। दूसरी स्थिति यह है कि आप उतनी ही शिद्दत से उस काम को करना चाहते हो जो कि गलत है। अभी आगे बताएगा, मैं देखो सस्पेंस ज्यादा नहीं खोलूंगा, लेकिन आप समझ सको सिचुएशन। आराम बहुत कुछ अपने दिमाग में सोचेगा, बोलेगा बहुत कम, लेकिन दिमाग में उसके बहुत कुछ चलेगा। हमें उसके दिमाग में घुस के बैठना है कि क्या सोच रहा है, इसके दिमाग में चल क्या रहा है। मुझे एक बात बताओ, आपको आपके किसी दोस्त ने यह कहा कि यार क्लास चल रही है स्कूल की, सर पढ़ा रहे हैं बोर्ड की तरफ और बढ़िया वो लिखने में लगे हुए हैं, और आपको पता है उनके नेचर को, आप जानते हो क्योंकि आप रोज उनसे पढ़ते हो। आपके एक दोस्त ने कहा, बोले भाई सूतली बम लाया हूं, फोड़ लेते हैं शांति से, पीछे किसी को पता नहीं चलेगा किसने फोड़ा, राज बना रहेगा ये सदियों तक के लिए। फिर उस पर एसआईटी कमेटी बैठेगी, सीबीआई जांच होगी, बहुत कुछ होगा कि बम किसने फोड़ा, सूतली बम क्लासरूम में किसने फोड़ा। अब आपके सामने दो स्थिति। पहली स्थिति, जो आपके दोस्त ने आपके सामने प्रस्ताव रखा, आप विश्वास नहीं कर सकते कि यह आदमी ऐसा प्रस्ताव रख सकता है, और यह आदमी जो बाहर ढोल की आवाज से डर जाता है, ये अपनी जेब में सूतली बम रख के लेके आया क्लास में। तो सबसे पहले तो आप इससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे होते हो। दूसरी चीज साथ के साथ क्या चल रही है, क्लास में कोई ना कोई खुरापात करनी है और ऐसी खुरापात करनी है कि सब लोगों को जिंदगी भर वो किस्सा याद रहे। ये आपकी सबसे तीव्र या सबसे बड़ी इच्छा है कि जीवन में अपनी क्लासरूम में ऐसा कोई धमाका जरूर करूं कि क्लास के सारे बच्चे मुझे लाइफ टाइम याद रखें। ये आपकी लॉगिंग भी है, ये आपकी इच्छा भी है। अब ये दोनों चीजें एक साथ चल रही है। कमेंट करके बताना आपके दोस्त ने आपको जो प्रस्ताव दिया है उस प्रस्ताव का क्या करोगे। कमेंट बॉक्स में बताना, लाइव चैट में मत बताना। लाइव चैट में मैं ध्यान नहीं दूंगा, है ना, मैं देखता भी नहीं हूँ, पढ़ता भी नहीं हूँ। मैं दो पांच मिनट के लिए हाई हेलो करने आता हूँ, लेकिन बाकी मेरा वहां कोई सीरियस कंसर्न नहीं होता, है ना। तो कमेंट बॉक्स में जरूर मुझे लिख करके बताइएगा कि यदि जो मैंने काल्पनिक कथा बताई है अगर ऐसा वास्तविकता में हो तो आप क्या करोगे। <laughs> देखते हैं, चलो आप लोगों का वास्तविकता में आपका कैरेक्टर कैसा है, आपका चरित्र कैसा है, है ना, इसके बारे में। This was the wonderful part, ये बहुत ही लाजवाब हिस्सा था, ये बहुत ही लाजवाब पार्ट था मेरे जीवन का। In the second place we were poor, और दूसरी बात ये थी कि हम गरीब थे। This was the part that wouldn't permit me to believe what I saw. तो सबसे पहली बात तो वो कहता है कि ये बहुत ही शानदार दृश्य था, शानदार हिस्सा था जो मैंने देखा। दूसरी बात, सेकंड प्लेस पे बात यह है कि हम लोग गरीब थे। This was the part that wouldn't permit me to believe what I saw. यही वो हिस्सा था जिसकी वजह से मुझे विश्वास नहीं हो पा रहा था जो मैं अपनी आंखों के सामने देख रहा था कि भाई हम इतने गरीब हैं कि हमारे लिए घोड़ा खरीदना, हमारे खानदान में से किसी के लिए घोड़ा खरीदना असंभव से भी ज्यादा असंभव है। खरीदना तो असंभव है, उसकी कल्पना करना भी असंभव है। क्योंकि हमारे से अगर कोई पूछे ना कि घोड़ा कितने का आता है तो बहुत महंगा आता है। बोले कितना महंगा, बोले वो नहीं पता, बस बहुत महंगा आता है। हमारी सात आठ पुश्तें बिक जाएगी तब जाके एक घोड़ा आएगा। एक ऐसा विचार है, ऐसा वास्तविकता में होता नहीं है, लेकिन एक गरीब आदमी जो इतना गरीब है कि वो अपने रोजमर्रा के जीवन के लिए संघर्ष कर रहा है, मैं उसे कहूँ बीएमडब्ल्यू खरीद लो, ओ साहब वो तो बहुत महंगी आती है। मैं उससे पूछ लूँ कितनी महंगी, बोल मेरे को क्या पता कितनी महंगी, बहुत महंगी आती है। तो वही बात है कि जो मैं देख रहा था घोड़ा उसके पास वो संभव नहीं था कि मैं अपने आप पर विश्वास कर पाऊं। We were poor, हम गरीब थे। We had no money, हमारे पास कोई पैसा नहीं था। Our whole tribe was poverty stricken, हमारा पूरा का पूरा ट्राइब जो था, हमारा पूरा का पूरा कबीला जो था वो गरीबी से ग्रस्त था या त्रस्त था, अब ये कह लो, है ना। ग्रस्त के अलावा एक शब्द और आता है इसमें, त्रस्त, त्रासदी शब्द से मिलता जुलता शब्द है कि भाई गरीबी से हम लोग सताए हुए लोग थे, हम लोग बहुत परेशान थे गरीबी से। Every branch of the Garoghlanian family was living in the most amazing and comical poverty in the world. हर जो शाखा थी, हर जो ब्रांच थी, है ना, हर जो शाखा थी गैरोगेलियन परिवार की, तो इस परिवार के जो सदस्य थे, अधिकांश सदस्य जो थे, वो एक बहुत ही अमेजिंग यानी कि अद्भुत, अलग तरह की और कॉमिकल यानी हास्यास्पद, मतलब इतनी गरीबी में जीवन जी रहे थे कि उन्हें देख करके आपको अजीब भी लगे कि यार इतनी भी गरीबी हो सकती है क्या, और उनकी गरीबी देख के आपको हंसी भी आ जाए। ऐसी गरीबी में वो लोग अपना जीवन जी रहे थे। अब ऐसी गरीबी में अगर कोई व्यक्ति जिसको देख करके आश्चर्य हो, हंसी आ जाए, क्या वो घोड़ा खरीदने का सोच सकता है उस कबीले का कोई व्यक्ति? Nobody could understand where we ever got money enough to keep us with food in our bellies. कोई भी ये बात नहीं समझता था where we ever got money enough, क्या कभी भी कहीं भी हमारे पास पर्याप्त पैसा रहा है क्या? और पर्याप्त पैसे के लिए वो एग्जाम्पल क्या देता है कि भैया keep us with food in our bellies. Belly कहा जाता है पेट, कि हम अपने पेट में भोजन रख सकें, इतना पैसा भी हमारे पास नहीं था। Not even the old man of the family, बल्कि जो परिवार का सबसे वृद्ध व्यक्ति है जिसने जीवन भर कमाया है, उसके पास भी पैसा नहीं था। Most important of all, इन सभी में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह है, दो, दो का मतलब होता है जबकि, क्या होता है दो का मतलब? जबकि। We were famous for our honesty, हम लोग बहुत ही प्रसिद्ध थे अपनी ईमानदारी के लिए। अब यहां आ गई कॉन्ट्रास्टिंग बात। ये वाक्य जो है ना, ये जान है, बेस है इस चैप्टर की। और जो मैंने आपसे सवाल पूछा था लास्ट लेक्चर में भी और आज भी दो चार सवाल पूछूंगा, जैसे अभी एक सवाल पूछा, इन सारे सवालों की जड़ ये है कि भाई हमारा जो कबीला था, हम सभी लोग बहुत ही प्रसिद्ध थे हमारी ईमानदारी के लिए। We had been famous for our honesty for something like 11 centuries, 11 शताब्दियों से। कितने टाइम से फेमस थे हम लोग?
ग्यारह शताब्दियों से हम लोग फेमस थे हमारी ऑनेस्टी के लिए, मतलब हम इतनी ईमानदार कबीला या कम्युनिटी हम थे। Even when we had been the wealthiest family in what we like to think was the world, और बल्कि उस समय भी जब हम सबसे वेल्दिएस्ट यानी कि सर्वाधिक समृद्ध लोग भी जब हम थे ना, आज तो हम गरीब हैं, तो भैया हमने ये कह दिया कि भाई हम गरीब हैं इसलिए हम ऑनेस्ट हैं, ऐसा नहीं। जब हम अमीर भी थे तब भी वर्ल्ड जो है हमारे बारे में यही सोचना पसंद करता था, यानी कि संसार के लोग तब भी हमारे बारे में यही सोचते थे कि गैरोगेलियन फैमिली जो है वो इस दुनिया की सबसे ईमानदार फैमिली है, कबीला है, कम्युनिटी। ठीक है। We were proud first, honest next. हम लोग सबसे ज्यादा पहले क्या थे? गर्वित लोग थे, यानी कि गर्व से भरे हुए। और सेकंड या अगला हम लोग क्या थे? तो हम लोग ईमानदार थे, और इस ईमानदारी की वजह से ही हम क्या थे, अपने आप पर गर्व करते थे। And after that we believed in right और रॉन्ग। इन दो चीजों के बाद में ही हम सही या गलत के बारे में बात करते थे या उस पर विश्वास करते थे। None of us would take advantage of anybody in world, let alone steal. हम में से कोई भी ऐसा नहीं था जो कि एडवांटेज यानी कि फायदा उठाने का प्रयास करे किसी भी इंसान का इस पूरे संसार में। Let alone steel का मतलब चोरी को तो छोड़ ही दो। हम इतने ईमानदार थे कि चोरी की तो बात ही मत करो हमारे सामने। हम इतने ईमानदार थे कि हम किसी इंसान का फायदा तक ना उठाएं, तो चोरी तो बात ही बहुत अलग। ठीक है, अब यहां पर सिचुएशन क्या हो गई हमारे सामने, आराम उठा, आराम कर रहा था बेचारा, आराम में दखल आ गया, उस दखल का नाम मुराद है। उठा, सामने देख रहा है भाई साहब बैठे हैं घोड़े पे, चलो अच्छी बात है, देख के अच्छा लगा, उसकी फैंटेसी पूरी हुई। लेकिन दिक्कत यह है कि हम इतने गरीब हैं कि घोड़ा खरीद नहीं सकते, और हमारा कबीला ईमानदारी के लिए फेमस है, हम इतने ईमानदार भी हैं कि हम चोरी नहीं करेंगे। तो सीधा सा क्या क्वेश्चन आराम के मन में आ रहा है, कमेंट करके मुझे बताओ। खरीद सकते नहीं, चोरी करेंगे नहीं, तो अब क्या समस्या है, क्या चल रहा है उसके दिमाग में? कमेंट करके आप बताओ कि आपको बात समझ में आई कि नहीं आई, कि क्यों इतना लंबा खिंच गया ये। थोड़ा सा एक छोटी सी सोच है आराम की, लेकिन इतनी लंबी खिंच रही है क्योंकि ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कमेंट करके बताओ मुझे अगर बात समझ में आई तो। कॉन्सिक्वेंटली यानी कि हिंदी में इसे कहते हैं परिणाम स्वरूप।
परिणाम स्वरूप। Even though I could see the horse, हालांकि मैं घोड़े को देख सकता था, सो मैग्निफिसेंट, बहुत ही ज्यादा लाजवाब। पता नहीं क्यों, पता नहीं क्यों मैग्निफिसेंट के लिए बहुत सारे हिंदी में वर्ड्स आ सकते हैं, लेकिन मुझे ये वर्ड सबसे ज्यादा अच्छा लगता है। लाजवाब चीज है, है ना, अद्भुत है, अद्वितीय है, बहुत ही मैग्निफिसेंट लग रहा था, बहुत प्यारा लग रहा था। इवन दो, हालांकि, I could smell it, मैं इसे सूंघ सकता था, सो लवली, बहुत ही प्यारा। Even though I could hear it breathing, हालांकि मैं उसे सांस लेते हुए सुन भी सकता था। सो एक्साइटिंग, बहुत ही ज्यादा उत्तेजक। उत्तेजक का मतलब क्या है? उत्तेजना पैदा करने वाला, एक्साइटमेंट को जन्म देने वाला। I couldn't believe the horse had anything to do with my cousin Murad और विथ मी और with any of other members of our family, asleep or awake, because I knew my cousin Murad couldn't have bought the horse. I couldn't believe, मैं इस बात पर विश्वास नहीं कर सकता था, the horse had anything to do. To do का मतलब होता है किसी चीज से अपना लेना देना होना। कहते हैं ना इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, है ना, एक तरीके से फ्रेज की तरह काम करता है, है ना। तो मेरा कोई भी लेना देना या मेरे कजन मुराद का, किस किस का लेना देना नहीं था, मेरे कजन मुराद का कोई लेना देना नहीं था घोड़े के साथ, मेरा कोई लेना देना घोड़े के साथ नहीं था, या फिर कोई दूसरा मेंबर जो हमारे परिवार का हो उसका भी कोई लेना देना नहीं था। अब बात अगर ये हो कि मैं सो रहा हूं चाहे मैं जाग रहा हूं, अस्लीप का मतलब चाहे मैं नींदों में हूं, अवेक का मतलब चाहे मैं जगा हुआ हूं, जागृत अवस्था में हूं। Because I knew my cousin Murad couldn't have bought the house, क्योंकि मैं जानता था कि मेरा भाई मुराद जो है वो घोड़ा नहीं खरीद सकता था। And if he couldn't have bought, और अगर वह खरीद नहीं सकता था, he must have stolen it, तो निश्चित तौर पर उसने क्या किया है, इसे चुराया है। ठीक है, यही आंसर था। अभी दो मिनट, दो पांच मिनट पहले पूछा था ना, कमेंट करके बताओ, लास्ट क्वेश्चन जो पूछा था उसका आंसर यही है कि उसके दिमाग में यही चल रहा है कि भैया इसने निश्चित तौर पर घोड़ा चुरा लिया, नाश कर दिया इसने कबीले की इज्जत का। I refuse to believe he had stolen it, लेकिन मैं जानता था कि ये भी जानता है कि किस कबीले से बिलोंग करता है, तो मैं इस बारे में विश्वास ही नहीं कर पा रहा था कि इसने ये चुराया। No member of the Garoghlanian family could be a thief, Garoghlanian family का कोई भी सदस्य चोर नहीं हो सकता था।
क्या नहीं हो सकता था? थीफ नहीं हो सकता था, चोर नहीं हो सकता था। ऐसा हो ही नहीं सकता था कि गैरोगेरियन फैमिली का कोई इंसान, कोई व्यक्ति कुछ चुरा ले किसी को, क्योंकि हम तो भैया ऐसे हैं, हम तो किसी का फायदा भी नहीं उठाते, चोरी को तो आप छोड़ ही दो। और यहां मुराद खड़ा है, अब ये मुराद है कि नामुराद है समझ में नहीं आ रहा अभी तो उसके। बोले भाई तू मुराद है कि नामुराद है, हैं? पैसे तेरे पास है नहीं घोड़ा खरीदने के, मेरे को पता है, तेरी आर्थिक स्थिति तो मैं जानता हूं अच्छे से, तेरे घर वाले भी नहीं खरीद सकते, अपने खानदान में कोई नहीं खरीद सकता वे, वो छोड़, क्या किया तूने, <laughs> चुरा लिया क्या घोड़ा है? I stared first at my cousin, सबसे पहले मैंने घूर के देखा अपने कजन, अपने भाई को, देन एट द हॉर्स, फिर घोड़े को। There was a pious stillness and humour in each of them, उनमें एक बहुत ही पवित्रता वाली खामोशी थी, यानी वो दोनों बिल्कुल स्थिर शांत होकर के बैठे हुए थे। मुराद भी उसकी तरफ ऐसा देख रहा था कि मैंने कुछ गलत नहीं किया है, मैं चोरी करके लाया ही नहीं। तो उसके चेहरे पर भी कोई डर का या कोई ऐसा भाव नहीं था जिससे ऐसा लग सके कि यार इसने चोरी करी। ह्यूमर बहुत हास्य की स्थिति हो रही थी ईच ऑफ देम, उन दोनों में। Which on the one hand delighted me, on the other hand frightened me, यानी मेरे सामने जो स्थिति थी, ऑन द वन हैंड का मतलब होता है एक तरफ, क्या होता है इसका मतलब? एक तरफ। ऑन द अदर, अब आप चाहे ऑन द अदर भी बोल सकते हो, ऑन द अदर हैंड भी बोल सकते हो, उसका मतलब होता है दूसरी तरफ, ठीक है। तो ये जो दृश्य था ये एक तरफ तो मुझे डिलाइट कर रहा था, मुझे प्रसन्न कर रहा था, मुझे खुश कर रहा था, और वहीं दूसरी तरफ अगर देखें तो यही दृश्य मुझे डरा भी रहा था। फ्राइटेंड का मतलब भयभीत करना, डराना। तो एक तरफ ये दृश्य मुझे खुश कर रहा था, अरे वाह घोड़ा, घुड़सवारी करेंगे, और दूसरी तरफ यही दृश्य मुझे डरा भी रहा था, ये नामुराद चोरी करके ले आया। नामुराद तो मैं वैसे ही बोल रहा हूं, नाम उसका मुराद है, ठीक है, क्योंकि उसके मन में तो शायद ऐसे ही भाव आ रहे होंगे। मुराद, आई सेड, मैंने कहा Murad, where did you steal this horse, तुमने ये घोड़ा कहां से चुराया? Leap out of the window, he said, if you want to ride. उसने कहा कि खिड़की से बाहर कूद के आ जाओ अगर तुम्हें घुड़सवारी करनी है तो। प्रश्न क्या पूछा गया, तुमने घोड़ा कहां से चुराया? उत्तर क्या दिया गया, अगर घुड़सवारी करनी है तो खिड़की से बाहर आ जा और घुड़सवारी करने चल। इट वॉज ट्रू देन, इसका मतलब ये बात सच थी कि उसने घोड़ा चुराया था, क्योंकि उसने जवाब नहीं दिया। He had stolen the horse, उसने घोड़ा चुराया था। There was no question about it, इसके बारे में कोई सवाल ही नहीं है।
He had come to invite me to ride or not as I choose, और वो बस आया था मुझे इनवाइट करने के लिए, मुझे आमंत्रित करने के लिए कि मैं उसके साथ घुड़सवारी पर जाना चाहता हूं या नहीं। एज I choose, जैसा भी मैं चुनूं, मैं चुन सकता था, यानी अब मेरे पास स्वतंत्रता है। मुझे ये बात स्पष्ट समझ में आ गई कि भाई घोड़ा चुरा के लाया, ये तो क्लियर है मामला, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं। अब मेरे को चुनना है कि मुझे इस घोड़े पर घुड़सवारी करने जाना है कि नहीं जाना है। तो भैया फटाफट से कमेंट बॉक्स में फिर से आ जाओ, क्योंकि आराम के दिमाग में अगर बैठे हो तो देखो आराम के सामने ये सवाल आया है, अब इस सवाल का जवाब आपको देना पड़ेगा, कमेंट बॉक्स में लिखना पड़ेगा कि बताओ क्या हुआ, वो घुड़सवारी के लिए जाता है या नहीं जाता है। सीधा सिंपल क्वेश्चन है। आप अगर उसकी जगह होते तो घुड़सवारी के लिए जाते या नहीं जाते, इस सवाल का जवाब देना है। यदि आप उस स्थान पर होते तो क्या आप घुड़सवारी के लिए जाते या नहीं जाते। Well, it seemed to me stealing a horse for a ride was not the same as stealing something else such as money. खैर मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा प्रतीत होता है, सीम्ड टू मी, ऐसा लगना या ऐसा प्रतीत होना। Stealing a horse for a ride, किसी का घोड़ा चुरा लेना घुड़सवारी करने के लिए, was not the same thing, वो वैसी बात नहीं है। स्टीलिंग समथिंग एल्स, जैसे कुछ और चुराना, जैसे कि पैसा चुराना, तो पैसा चुराना तो अलग चीज है। घोड़ा अगर अपन ने किसी का चुरा लिया और केवल घुड़सवारी करने के लिए चुराया है तो ये कोई चोरी थोड़ी है, इसको चोरी थोड़ी कहेंगे। फॉर ऑल I knew, मैं इतना ही जानता था, maybe it wasn't stealing at all. अब देखो, फॉर ऑल I knew, मैं इतना जानता था, यह एश्योरेंस दे रहा है अगले ही वाक्य में, मे बी, शायद। <laughs> अगले वाक्य में खुद को ही कॉन्ट्राडिक्ट कर गया। पहले तो बोल रहा है मैं जानता हूं ये चोरी नहीं है, अब पता है इस बात को कैसे है, मैं जानता हूं शायद ये चोरी नहीं है। <laughs> धीरे से थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर पकड़ रहा है। ये क्या है कि बहुत कैद में बंद है और उस जगह से, उस कैद से निकलने के लिए इतनी सी जगह बाकी है जिससे ये निकल सकता है उस कैद से बाहर। तो ये धीरे धीरे क्या सरकार रहा है चीजों को और बीच में जगह बना रहा है, जगह बना रहा है ताकि ये उस चीज से निकल सके, क्योंकि इसके मन में ये बोझ बहुत ज्यादा है कि भैया ये चोरी करके लाया और इसने अपनी खानदान की इज्जत के बट्टे लगा दिए। लेकिन अब क्या धीरे धीरे शायद ये चोरी नहीं है, अरे यार वो तो केवल चलाने के लिए तो लाया, घुड़सवारी करने के लिए, वो कौन सा बेचने के लिए लाया, कौन सा किसी का पैसा चुरा के लिए आया। अपने आप को कन्विंस कर रहा है कि भैया ये चोरी नहीं है।
If you are crazy about horses the way my cousin Murad and I were, अगर आप पागल होते, क्रेजी होते, बहुत ही ज्यादा उत्साहित होते घोड़ों के बारे में, जैसे कि मेरा कजन मुराद और मैं थे, it wasn't stealing, तो आप भी ये मानते कि ये चोरी नहीं थी। It wouldn't become stealing until we offered to sell the horse. और ये कब तक चोरी नहीं है, देखो आगे भी थ्योरी लिख रहा है, ये तब तक चोरी नहीं है जब तक हम इसे बेचने का प्रयास नहीं करते, जब तक हम कोशिश नहीं करते या किसी को जाके ऑफर नहीं करते ना कि भाई आओ हमारा घोड़ा खरीद लो या ये रहा हमारा घोड़ा हम बेचना चाहते हैं, तब तक ये चोरी नहीं है। Which of course I knew we would never do, जिसके लिए मैं पूरी तरीके से निसंदेह हूं, श्योर हूं। ऑफ कोर्स का मतलब होता है निस्संदेह, मुझे इस बात पर कोई शक नहीं है, कोई संदेह नहीं है, मैं जानता था कि हम ऐसा कभी भी कुछ भी नहीं करेंगे। Let me put on some clothes I said, मैंने कहा चलो मुझे कुछ कपड़े पहन लेने दो। All right he said but hurry, उसने कहा ठीक है लेकिन जल्दी करो। I leaped into my clothes, मैं तेजी से कूदा। लीप का मतलब होता है छलांग लगाना, है ना, हिंदी में इसके लिए एक शब्द आता है, बिल्कुल प्रॉपर शब्द है, सही शब्द है, छलांग। तो मैंने छलांग लगाई इनटू माई क्लोथ्स, अपने कपड़ों की ओर। I jumped down to the yard from the window and leaped up on to the horse behind my cousin Murad. मैं बाहर की तरफ और नीचे की तरफ अपने चौक में, यार्ड में कूदा, विंडो से, लीप अप उछला, ऑन टू द हॉर्स, उस उछल करके उस घोड़े पर बैठ गया, बिहाइंड माय कजन मुराद, अपने भाई मुराद के पीछे। That year we lived at the edge of town, उस समय हम लोग, हमारा जो टाउन था, शहर था, उसके अंतिम छोर पर रहते थे। ऑन वॉलनट एवेन्यू, जिस स्थान का नाम क्या था, वॉलनट एवेन्यू उस स्थान का नाम था। Behind our house was the country, और हमारे पीछे देहात का इलाका था, यानी कि हमारे घर के पीछे की तरफ क्या था, ग्रामीण क्षेत्र था। English में कहा जाता है कंट्री या कंट्री साइड, ठीक है। वाइन यार्ड्स, अंगूर के बगीचे थे, आर्चर्ड्स, फलों के बगीचे थे, इरिगेशन डिचेस, सिंचाई के लिए नालियां बनी हुई थी, एंड कंट्री रोड्स, और ग्रामीण क्षेत्र की सड़कें थी। In less than three minutes we were on Olive Avenue, तीन मिनट से भी कम समय लगा और घुड़सवारी करते हुए हम लोग ऑलिव एवेन्यू नाम की जगह पर पहुंच गए। And then the horse began to trot, और उसके बाद वो धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा उछलते हुए उस घोड़े ने चलना शुरू कर दिया। द एयर वॉज न्यू, हवा बहुत ही नई थी, लवली टू ब्रीथ, और बहुत ही प्यारी लग रही थी ब्रीथ करने के लिए, यानी कि सांस लेना।
किसके लिए बहुत अच्छी लग रही थी? सांस लेने में बहुत अच्छी लग रही थी। The feel of the horse running was wonderful. ये जो भाव था, ये जो फील था, जो मैं महसूस कर पा रहा था उस घोड़े का भागना, वो बहुत ही शानदार था, लाजवाब था। My cousin Murad, who was considered one of the craziest member of our family, began to sing. और मेरा भाई मुराद, जिसे माना जाता है सबसे क्रेजी पागल या सनकी सदस्य हमारे परिवार का, उसने गाना शुरू कर दिया। I mean he began to roar, मेरा मतलब उसने दहाड़ना शुरू कर दिया, है ना। बहुत सारे लोग जो हैं उन्हें गाना पसंद है, है ना, गाना पसंद होना भी चाहिए, अच्छी बात है, गाना गाना चाहिए, लेकिन जो आसपास लोग बैठे हैं उन पर दया भी करनी चाहिए। अगर आपकी आवाज़ उतनी सुरीली नहीं है तो धीरे-धीरे गाओ, धीरे-धीरे गुनगुनाओ, आराम से अपने मन को आनंदित करो कि मैं गाना गा रहा हूं, खुद ही गाओ, खुद ही सुनो और मस्त रहो, है ना। दूसरे लोगों को प्रताड़ित क्यों करना। बहुत सारे लोग बहुत चिल्ला चिल्ला के गाना गाएंगे और उनकी आवाज ऐसी होती है फटे हुए बांस की तरह के दिमाग और खराब हो जाता है। क्यों, क्यों ही गा रहा है भाई तू, रहने देना यार, बख्श दे हमें, दया कर हमारे ऊपर, जरूरी है गाना गाना है, सांस नहीं आएगी तेरे को, तू गाना नहीं गाएगा तो मत कर, मान जा, है ना। तो अभी कुछ ही दिन पहले मैं घूमने गया था अपने दोस्त के साथ, तो जैसे ही हम लोग कार में थे, ड्राइव कर रहे थे उदयपुर की तरफ, और जैसे ही ये होता कि उसका कोई फेवरेट गाना आता, वो गाना शुरू कर देता, और उसके गाना शुरू करते ही मुझे तुरंत सॉन्ग चेंज करना पड़ता, तुरंत प्रभाव से मेरे को गाना बदलना पड़ता। कारण ये, उसे लग रहा था वो गा रहा है, बाकी सबको लग रहा था कि वो दहाड़ रहा है। तो यही कंडीशन यहां पर भी हुई कि उसने गाना यानी कि दहाड़ना शुरू कर दिया। Every family has a crazy streak, हर परिवार में एक ऐसा क्रेजी स्ट्रीक यानी कि पागलपन के स्वभाव वाला व्यक्ति या पागलपन का कोई स्वभाव उन लोगों में होता है। इन इट समवेयर, कहीं ना कहीं होता है। My cousin Murad was considered the natural descendant of the crazy streak in our tribe. और हमारे जो खानदान में अब जो नई पीढ़ी है उसमें से मुराद जो है उसे माना जाता है कि ये जो नेचुरल वंशज या उत्तराधिकारी में जो स्वभाव मिला है पागलपन का, क्रेजी स्ट्रीक होने का, हमारे ट्राइब के अंदर वो किसे मिला है? वो मिला है भैया मुराद को। किसको मिला है? मुराद को मिला है। Before him was our uncle Khusro, उससे पहले हमारे अंकल थे खुसरो, यानी मेरे, हमारी पीढ़ी में मुराद है, हमसे जस्ट पहले वाली पीढ़ी में हमारे अंकल है खुसरो। तो ये पागलपन जो है किसी ना किसी एक में तो आना ही है, तो हमारे पूर्वजों में से खुसरो अंकल में और हमारी पीढ़ी में से ये मुराद भाई साहब में से है। An enormous man with a powerful head of black hair with largest mustache in San Joaquin Valley, Jain Saint Joaquin Valley Armenia के अंदर एक स्थान का नाम है, ठीक है। तो हमारे अंकल जो है खुसरो, वो बहुत ही विशाल सर वाले आदमी है, बहुत ही विशाल आदमी है, जिनका बहुत ही मजबूत सर है, काले बाल है और बड़ी बड़ी मूछें हैं in the San Joaquin Valley के अंदर। अ मैन सो फ्यूरियस, एक ऐसा आदमी बहुत ही ज्यादा गुस्सैल, इन टेम्पर, स्वभाव में कैसा है, बहुत ही ज्यादा गुस्सैल, आक्रामक, हमेशा गुस्से में रहने वाला। सो इरिटेबल, सो इम्पेशेंट, बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा और बहुत ही ज्यादा अधीर, जिसमें धैर्य नहीं है बिल्कुल, जल्दी फटाफट फटाफट फटाफट, हर चीज फटाफट। Then he stopped anyone from talking by roaring, जब भी उसे किसी को रोकना होता है बात करने से तो वो दहाड़ना शुरू कर देता है। It is no harm, pay no attention to it, ऐसे ही बोलता होगा शायद। मैं एक बार फिर से कोशिश करता हूँ। It is no harm, pay no attention to it, ऐसे वो दहाड़ के बोलता होगा। तो ये बस यही एक डायलॉग है इस बेचारे के पास, ये पूरे चैप्टर में यही बोलता रहेगा, दो तीन बार बोलेगा, बस ये इतना ही बोलेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई नुकसान नहीं हुआ, इस पर बिल्कुल भी ध्यान मत दो। दैट वाज ऑल, बस इतना ही। No matter what anybody happen to be talking about, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई आदमी क्या बात कर रहा है। Once it was his own son Eric running eight blocks to the barber shops where his father was having his mustache trimmed to tell him their house was on fire. तो एक बार की बात है, ये उनका बेटा ही था, खुद का बेटा, जिसका नाम है अराक। वो दौड़ता हुआ बहुत दूर से, एट ब्लॉक्स के दूर से दौड़ता हुआ वो नाई की दुकान पर पहुंचा, जहां उसके पिताजी, पिताजी कौन, यही खुसरो भाई साहब, was having his moustache trimmed, अपनी मूछें कटवा रहे थे, ट्रिम करवा रहे थे, छोटी करवा रहे थे। तो टू टेल हिम, और ये भाग करके वहां क्यों जा रहा था, उन्हें बताने के लिए, their house was on fire, उनके घर में आग लग गई है। दिस मैन खुसरो, और ये आदमी जो है Khusro, sat up in the chair, बैठा हुआ था अपनी चेयर में, एंड रोड, और दहाड़ के बोला, it has no harm, pay no attention to it, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इस पर ध्यान मत दो, कोई चीज है जो ध्यान देने लायक नहीं है, किसी चीज पर ध्यान मत दो, है ना। दो वाक्य हैं। किसी ने कहा अरे चलो चलो घर में आग लग गई, मुझे क्या, अरे चलो तुम्हारे ही घर में आग लग रही है, तुझे क्या। सिंपल सी बात है, अगर मेरे घर में आग लग रही है तो तुझे क्या, और किसी और के घर में आग लग रही है तो मुझे क्या। तो यहाँ पे यही बात है, pay no attention to it, इस पर ध्यान मत दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। द बार्बर सेड, नाई कहता है जो उसका ट्रिमिंग कर रहा है, हेयर स्टाइलिस्ट, वो कहता है, but the boy says your house is on fire, so Khusro roared enough, it is no harm I say. लेकिन बच्चा जो है वो कहता है, फिर से कहता है, but the boy says बच्चा जो है वो कहता है your house is on fire, तुम्हारे घर में आग लग रही है। सो खुसरो रोड, तो खुसरो और दहाड़ के बोलता है इनफ, बहुत हो गया, मत बोलो। It is no harm I say, मैं कहता हूं कोई नुकसान नहीं हुआ। My cousin Murad was considered the natural descendant of this man, और यही वो आदमी है जिसका उत्तराधिकारी स्वभाव के लिए, नेचुरल यानी स्वाभाविक तौर पर जो स्वभाव है, टेम्पर जो है, उसके लिए उत्तराधिकारी है। Although Murad's father was Zorab, हालांकि मुराद के जो पिता है उनका नाम तो जोराब है। Who was practical, बहुत ही प्रैक्टिकल आदमी है, नथिंग एल्स और कुछ भी नहीं। That's how it was in our tribe, और ऐसे ही हमारे ट्राइब में चीजें थी। A man could be the father of his son's flesh, एक आदमी जो है, एक मनुष्य जो है वो पिता हो सकता है अपने बेटे के। फ्लैश का मतलब वैसे मांस होता है, लेकिन यहां पर शरीर के अर्थ में। वैसे क्या अर्थ होता है? फ्लैश मांस को कहते हैं, है ना। तो एक आदमी जो है वो अपने बेटे का पिता तो हो सकता है, उसके शरीर का पिता तो हो सकता है, but that did not mean that he was also the father of his spirit. लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसकी आत्मा का भी पिता है। The distribution of various kinds of spirit of our tribe had been from then beginning capricious and vagrant. और जो स्पिरिट है, और तब शुरुआत के अंदर हमारे जो ट्राइब के अंदर जो ज्यादातर स्पिरिट्स अलग-अलग तरह की देखने को मिलती थी, वो कौन-कौन सी थी? कैप्रिशियस होना यानी कि सनकी होना। हमारे कबीले में कैसे लोग थे, या तो सनकी लोग थे या वैग्रेंट या फिर आवारा लोग थे। ऐसी ही ट्रेट्स हमारे कबीले के लोगों में, ऐसी ही चारित्रिक विशेषता या ऐसे ही चारित्रिक गुण हमारे कबीले के लोगों में देखने को मिलते हैं। We rode and my cousin Murad sang, हम घुड़सवारी कर रहे थे और मेरा भाई कजन जो है मुराद वो गाना गा रहा था। For all anybody knew we were still in the old country where at least according to some of our neighbours we belonged. हम सभी की अगर बात की जाए तो हमें ये पता था कि हम अपने पुराने देश में ही हैं, जहां आखिरकार या एटलीस्ट कम से कम according to some of our neighbours, हमारे कुछ पड़ोसियों के हिसाब से वी बिलोंग्ड, जहां से हम बिलोंग करते थे, जहां के हम निवासी थे। किसी जगह से बिलोंग करने का मतलब क्या होता है? किसी स्थान का निवासी होना। तो ज्यादातर हमारे पड़ोसियों को लगता था कि हम वहीं रहते हैं जहां के हम रहने वाले हैं। We let the horse run as long as it felt like running. हमने उस घोड़े को दौड़ने दिया जब तक हमें यह महसूस हो रहा था कि वह दौड़ रहा है। At last my cousin Murad said get down, I want to ride alone. अंत में मेरा भाई मुराद कहता है नीचे उतर जाओ, मुझे अकेले को घुड़सवारी करनी है,
मैं अकेला घुड़सवारी करना चाहता हूँ।
Will you let me ride alone, I asked. तो भैया अब तुम अगर अकेले घुड़सवारी करना चाहते हो तो अगला मेरा सवाल क्या होगा? नेचुरल सी बात है, मैं भी, मैं भी, मैं भी एक राउंड में भी, एक राउंड में। Will you let me ride alone, क्या तुम मुझे भी अकेले घुड़सवारी करने दोगे? This is up to the horse, my cousin said. मेरे कजन ने कहा कि भाई ये तो घोड़े पर निर्भर करता है, मैं तो मना नहीं करूंगा, अगर घोड़ा नहीं करने देगा तो मैं क्या करूंगा। गेट डाउन, नीचे उतरो। The horse will let me ride, I said. मैंने कहा हॉर्स तो मुझे राइड करने देगा, घोड़ा तो मुझे घुड़सवारी करने देगा। We shall see, हम देखेंगे। He said, उसने कहा। Don't forget that I have a way with horse. चलो, I have a way with horse का मतलब समझ लो पहले थोड़ा सा, क्योंकि ट्रांसलेशन से उतना क्लियर नहीं होगा। मेरी अपनी स्टाइल है, मेरा अपना तरीका है इस घोड़े के साथ। हर घोड़ा हर व्यक्ति के साथ या हर घोड़ा हर सवार के साथ सहज हो ऐसा जरूरी नहीं है। ये बात मुराद समझता है, आराम नहीं समझता है। आपको लगता है कि पेट डॉग है किसी के घर में, पालतू कुत्ता है, आपको लगता है कि उसका मालिक अगर उस पर हाथ फेर रहा है बैठा हुआ, तो आपको लगता है क्या फर्क पड़ता है यार, पालतू कुत्ता है, मैं भी जाके हाथ फेर लेता हूं। नहीं, वो खा जाएगा। अगर आपसे उसको जरा सा भी खतरा महसूस हुआ, वो आपको तुरंत काटेगा एक सेकंड के अंदर। गुर्रा के एक बार वार्निंग देगा, आपको लगेगा यार वैसे ही गुर्रा रहा हो। कोशिश भी मत करना। जानवरों को टैकल करने का अपना तरीका होता है। तो यही बात ये कह रहा है कि भाई मेरा अपना एक तरीका है जिससे मैं इस घोड़े को टैकल करता हूं, या इस घोड़े को मैं संभालता हूं, या इस घोड़े के साथ मैंने ऐसी बॉन्डिंग बनाई है कि हम साथ में राइड कर सकते हैं। वेल I said, खैर मैंने कहा, any way you have with a horse I have also. तुम्हारी अगर अपनी स्टाइल है घोड़े के साथ तो मेरी भी है, है ना। For the sake of your safety, केवल और केवल तुम्हारी सुरक्षा के लिए, he said, उसने कहा, let us hope so, get down. चलो तुम्हारी सेफ्टी के लिए ही उम्मीद करते हुए या तुम्हारी सेफ्टी के लिए ही हम उम्मीद कर सकते हैं, गेट डाउन, अब नीचे उतर जाओ। ऑल राइट I said, मैंने कहा ठीक है, but remember you have got to let me try to ride alone. लेकिन याद रखना तुम्हें मुझे ट्राई करने देना होगा कि मैं अकेला घुड़सवारी कर सकूं। I got down and my cousin Murad kicked his heels into the horse and shouted Wazir run. मैं नीचे उतर गया और मेरा कजन मुराद जो है उसने अपनी एडियो से घोड़े को मारा और चिल्लाया। उसने क्या चिल्लाया? वजायर रन। वजायर उसका नाम और रन यानी दौड़ो। The horse stood on his hind legs, अपने पीछे वाली टांगों पर खड़ा होकर के स्नॉटेड, उसने फुफकारा, उसने गुर्राया, and burst into a fury of speed, तेज, बिल्कुल जैसे जंगल की आग फैलती है ना, वैसे ही गुस्से में और तेज स्पीड के अंदर, बहुत तेज गति के अंदर उसने भागना शुरू कर दिया। That was the loveliest thing I have I had ever seen. और मैंने आज तक अपने जीवन में जितने दृश्य देखे थे उनमें से ये सबसे शानदार या सबसे लाजवाब दृश्य था जब मैंने उस फ्यूरी में, उस फुल स्पीड में उस घोड़े को भागते हुए देखा। तो गाइज उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और बाकी होमवर्क तो मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं, दो चार बातें मैं आपसे पूछ चुका हूं, है ना, उन्हीं का आप कमेंट बॉक्स में आंसर लिख दीजिए और बाकी फिर अगले लेक्चर के अंदर अच्छे आपके लिए होमवर्क लेकर के आऊंगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.